नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं हूं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करते हैं आप सभी का मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करते होंगे सभी अच्छे होंगे। ये है हमारा पार्ट टू। आप देख सकते हैं पार्ट टू में हम आ गए हैं हिरन के पास में और यहाँ पे एक दो हिरन नहीं, बहुत सारे हिरन हैं और ये बहुत ही छोटे छोटे दिख रहे हैं। और इससे पहले जो हमने देखा था उसके साइज़ भी बड़ी थी हिरन से और देखने में भी थोड़ा डार्क कलर का था। तो मुझे पता तो नहीं है उसका नाम क्या है, पर वो हिरन नहीं था। और ये जो है ये हिरन है, ये देख सकते हैं आप। और फिर भी अगर आपको कोई नाम इसका पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैंने इस पार्ट को उस पार्ट के साथ इसलिए नहीं जोड़ा क्योंकि दोनों पार्ट अगर मिलाएंगे ना तो हो सकता है काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाए, तो इस वजह से मैंने उसे उतना ही बनाया था। तो आप देख सकते हैं अभी भी मतलब हम वहाँ से निकल गए हैं और अब निकल रहे हैं फिर दूसरी जगह की तरफ। अ, सब बता रहे हैं उधर की क्रोकोडाइल है, चलिए देखते हैं उधर क्रोकोडाइल सच में दिखती है क्या। पर आप आसपास की नज़ारा देख सकते हैं कितना घने जंगल है और जंगलों के बीच में से रास्ता है, पीछे भी बहुत सारे लोग आ रहे हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं अकेले में कितना डरावना जगह लग सकता है ये, और ख़ास करके तब जब चारों तरफ से जानवर भी भरे हुए हो। तो फाइनली हम पहुंच गए उस जगह पर जहाँ पे बता रहे थे सब कि वहाँ पे क्रोकोडाइल है। तो चलिए देखते हैं कि अपनी आंखों से क्रोकोडाइल को देखना कैसा लगता है। वैसे पानी में तो हर कोई देखते हैं और पानी में देखना और एक अपनी नज़रों के सामने देखना बहुत ही अलग होती है। तो एक तो यहाँ पर सो रहा है और दूसरा जो है उस पेड़ के पास में अगर आपको दिख रहा होगा तो वहाँ पे सो रहा है, लेकिन दूसरा ऐसा लग रहा है कि जैसे थोड़ा घायल हुए। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि दूसरे का कंडीशन क्या सच में ही मतलब थोड़ा सा घायल है यहाँ पे, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है। तो आप देख सकते हैं कैमरा को थोड़ा जूम करने के बाद में सच में दिख रही है, उसका जो पूंछ है उसमें चोट लगी हुई है और उसमें से मतलब मांस सा निकल रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पानी है वो कितना मतलब कम है, इतने से पानी में यहाँ पे और भी है, देखते हैं उस साइड। तो फाइनली दोस्तों इस साइड भी एक दो मगरमच्छ सोए हुए हैं, लेकिन यहाँ पे जो है पानी बहुत ही ज़्यादा कम है और ये लोग यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इस कंडीशन में रह रहे हैं। आप देख सकते हैं ये पेड़ के नीचे एक सो रहा है और इस पानी में ये लोग रहते हैं। इसमें थोड़ा बहुत मछली वगैरह होता होगा वही खाते होंगे, क्योंकि यहाँ पे कम पानी की वजह से कोई मछली बाहर से तो आते नहीं है और जो जू वाले हैं ये इनको खाना वगैरह देते होंगे। तो चलिए अब चलते हैं इससे आगे और देखते हैं इससे आगे भी कुछ है क्या। तो ये इसके आगे मुझे थोड़ा सा मतलब ये वो क्या कहते हैं फ्लाईओवर जैसा दिख रही है, लेकिन पता नहीं है कितना लंबा है। आप देख सकते हैं इसके नीचे भी थोड़ा सा पानी टाइप का बना हुआ है और यहाँ पे भी शायद कुछ जानवर है, क्योंकि लोग खड़े हैं तो फाइनली थोड़ा बहुत तो कुछ ना कुछ तो होगा। और ये खास करके जब चिड़ियाघर है तो।
तो दोस्तों यहाँ पे भी कुछ दिख रही है तीन चार, पर ये मगरमच्छ तो नहीं है, इसे शायद घड़ियाल बोलते हैं। मुझे इसका नाम ठीक से नहीं पता है, तो आप ज़रूर बताना अगर आपको इसका नाम पता है तो। तो आप देख सकते हैं ये भी मतलब ऊपर ही सो रहा है और इनके पास भी पानी नहीं है, उतना ही है जितना मगरमच्छ के पास में था। ख़ास पानी नहीं है, आप देख सकते हैं बस इतना सा, और वो भी ये पक्का सा बना हुआ है, इसी में ही रहते हैं। और पानी भी बहुत ही गंदा सा लग रहा है, मतलब हरा हरा सा काई जमा हुआ सा दिख रहा है। तो इस पानी में भी इन लोगों को चारा ही डाला जाता है क्योंकि यहाँ पे कुछ अलग से तो आने वाला है नहीं। तो चलिए दोस्तों एक बार फिर से चलते हैं आगे की तरफ। और अभी आप देख सकते हैं छोटा सा जो है फ्लाईओवर की तरफ बना हुआ है, देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, जैसे कि अपना हावड़ा ब्रिज हो, दोनों तरफ से मतलब ऊपर की तरफ लंबाई और नीचे की तरफ थोड़ा सा नीचे की तरफ है। और ये है तीसरी जगह पानी की, जहाँ पे मतलब बहुत ही ज़्यादा पानी सेम ही है। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे भी तीन है, लेकिन ये इसका नाम तो मुझे बिल्कुल ही नहीं पता क्या है। ये भी मगरमच्छ की तरह ही दिख रहा है, पर ये मगरमच्छ नहीं है और ना ही ये घड़ियाल है, ये कुछ और ही है। इसका तो नाम मुझे सच में नहीं पता। तो देख सकते हैं ये भी यहाँ पर ऊपर की तरफ मतलब चढ़ा सो रहा है धूप खाने के लिए। और नीचे जो है पानी कितना काई और कितना ज़्यादा ग्रीन सा दिख रहा है, आपको देख रहा होगा। और बीच में एक पेड़ सा है और चारों तरफ जो है बाउंड्री ऊंचा है। और ये है फ्लाईओवर जो बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप बरसात के दिनों में यहाँ पे आए ना तो हो सकता है ये जो पानी है वो थोड़ा सा आपको ज़्यादा मिले और फ्लाईओवर का जो लुक है वो थोड़ा सा और अच्छा लगे पानी होने की वजह से। और यहाँ पे कुछ घास फूस जो है वो जल गया है, तो उधर जाने की सोच रहे थे लेकिन सब उधर से आ रहे थे तो हम समझ नहीं पा रहे थे। फाइनली हमें वहाँ से वापस यानी इधर आना पड़ा क्योंकि जो फ्लाईओवर है उसका रास्ता बंद था, आगे नहीं था। तो हम चल रहे हैं वापस से दूसरी तरफ। जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ के जो आधे जानवर हैं वो आ, क्या नाम है यहाँ से शिफ्ट हो चुके हैं, यानी किसी और जू में शिफ्ट कर दिया गया है। तो ये जो जू है इसमें थोड़ा सा ही जानवर है, इसकी वजह से हमें मतलब बहुत ज़्यादा जानवर देखने को नहीं मिल रहा है। जो शेर है वो तो हमें दिखा ही नहीं, और जो बाघ है वो भी हमें नहीं दिखा, भालू भी हमें नहीं दिखा। तो देखते हैं चलते आगे हमें और क्या-क्या दिखाई देता है और क्या नहीं दिखाई देता है। और ये बनी हुई सीढ़ियाँ जो कि ऊपर की तरफ जाता है और फाइनली हम ऊपर चढ़ चुके हैं और जा रहे हैं ऊपर की तरफ। और देख सकते हैं कितना ज़्यादा घास फूस, और ये है एक बार बहुत ज़्यादा घास फूस। और उसके बाद में हम चले जा रहे हैं, लेकिन अभी तक तो कुछ नज़र आया नहीं। देखते हैं क्या देखने को मिलता है इस बार। और बच्चे जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब एक्साइटेड हो रहे थे कि क्या देखेंगे क्या देखेंगे इस बार। आपको पता ही है छोटे बच्चों को कोई भी चीज़ पहली बार दिखाई देता है तो बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। और फाइनली हमें यहाँ पे बत्तख दिखा, जो कि नॉर्मली मतलब घरों में जो पालते ही है इनको हमारी साइड में तो। तो ये वाली बत्तख है। तो ये और इस दूसरे वाले में देखिए आप दो कछुए हैं, एक ब्लैक कलर का और एक नॉर्मली। दो कछुए देखने को मिला और वहाँ पे तीन चार बत्तख जो सो रहे थे वो देखे।
तो एक बार फिर से हम चल रहे हैं आगे, देखते हैं इसके आगे और क्या है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है ऑफिस जहाँ पे ये लोग रहते होंगे या फिर इनका चाय वगैरह का जो वो होता है ना, एक थोड़ा सा स्टाफ के अलग से वो होंगे। और ये है जंगल, आपने अभी देखा। तो इस जंगल में रहते थे पहले भालू, पर अभी उसकी जगह पे बहुत ज़्यादा घास फूस हो रही है, यानी कि भालू को शिफ्ट कर दिया गया है। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं क्या बोलते हैं इसको, इसका भी मुझे नाम नहीं पता। तो यहाँ पे भी ये बहुत सारे हैं और पानी का कंडीशन तो हर जगह सेम ही है। देख सकते हैं इनका मतलब फैसिलिटी का कितना, क्या कहें, आप देख लीजिए खुद ही। पर ये देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत ही प्यारा है, वाइट कलर का है और इनका जो चोच है बहुत ही लंबे लंबे हैं और दूर से देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा था, लेकिन पास में तो ऐसे थोड़ा डर सा लगता है ना, कोई भी बड़ा जानवर अपन एक दिन से देखते हैं तो। तो फिर से हम निकल गए आगे और यहाँ पे देखते हैं क्या देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे भी थोड़ा सा पानी है और इसमें है बत्तख, दस बारह बत्तख है इसमें, देख सकते हैं। ये राजहंस बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, राजहंस। हाँ तो ये राजहंस ही बोलते हैं। तो ये है यहाँ पे दस बारह और इस पानी में ये लोग डुबकियाँ लगा रहे थे। मछली वगैरह तो कुछ नहीं था, ना ही कोई जंगल वगैरह था, बस वो सादा पानी में नहा रहे थे और घूम रहे थे। तो दोस्तों एक बार चलिए फिर से चलते हैं आगे की तरफ। तो हम आ गए फिर से एक बार आगे की तरफ। तो यहाँ पे कुछ दिखाई तो नहीं दे रहा था, तो फिर वहाँ से हम दूसरी तरफ आ गए। तो दूसरी तरफ चलिए अब दूसरी तरफ देख लेते हैं यहाँ पे क्या देखने को मिलता है। तो फाइनली यहाँ पे बहुत सारे ये घड़ियाल रखी हुई है, कम से कम दस बारह घड़ियाल है। तो वहाँ पे सोनू जो है चिल्ला रहे थे बार बार में कि मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। बच्चे तो वैसे ही बहुत ही मतलब खुशी होते हैं। देख सकते हैं कितना सारा है, देखिए किस तरह चोंच खोल रखा है, आधे तो चोंच खोल रखा है, आधे चोंच को बंद कर, और ये क्या है एक दूसरे के ऊपर भी लेटा हुआ है। ऐसा लगता है जैसे कि ये मतलब आपस में झुंड में रहते हो ना, वैसे ही लग रहा है। लग नहीं रहा है शायद है भी ये लोग ये मतलब आपस में झुंड में रहते होंगे। तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे कितने सारे है। मैंने एक बार फील करना चाहा कि कैसा लगे, लेकिन पीठ उस तरफ करने के बाद इतना ज़्यादा डर लग रहा था और धड़कन जो है बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही थी। फिर हम आ गए दूसरी जगह और यहाँ पे एक मोर है, लेकिन इसका कलर थोड़ा सा मतलब यूनिक सा है। देख सकते हैं ये बिल्कुल सफ़ेद है। हाँ ये सफ़ेद मोर ही है। तो इसके बाद में फिर हम फिर से चल रहे हैं एक बार आगे और पैदल पैदल आपको पता है थोड़ा बहुत प्रॉब्लम तो होती है।
तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है एक मोर है वो कोने कोने में, और यहाँ पे थोड़ा बहुत वो रखा हुआ है घास टाइप का, जो धान का वो होता है ना पीछे वाला हिस्सा, घास ही बोलता है ना उसको, वो रखी हुई है। और उसके अंदर से एक कछुआ निकल के बाहर जा रहा है, आप देख पा रहे होंगे। बहुत ही बड़ा कछुआ था, लगता है कि है ना ये मतलब जो धरती पर रहता है ना कछुआ वो वाला होगा, क्योंकि कछुए तो पानी में रहता है लेकिन ये घास में है और एक दो नहीं बहुत सारा कछुआ है। तो फिर यहाँ देखने के बाद में हम फिर से आ गए आगे, और यहाँ पे ये जो है इसको एक टांग वाला बबूला बोलते हैं, क्या बोलते हैं, जो यहाँ पे यहाँ दो रखी हुई है और देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा था। इनकी टांगें बहुत ही लंबी है और ये जो है पक्षी बहुत ही छोटा दिख रहा था। देखने में तो जितने भी जानवर हैं सारे ही बहुत ही अच्छे लग रहे थे। फिर वहाँ से भी हम निकल गए। निकलने के बाद वह अभी सोच रहा है यहाँ पे उनका जो है कुछ बना हुआ है, मतलब जानवर जो जानवर के लिए कुछ बना हुआ है, तो फाइनली उधर ही चल रहा है। और इधर बच्चे को भूख प्यास बहुत ज़्यादा लग गया था, तो सोच रहा है यहाँ पर देखने के बाद पहले बच्चे को कुछ खिलाएंगे। तो फाइनली हम अंदर आ गए और यहाँ पे कुछ लिखा हुआ भी है, तो हमने उसको तो नहीं पढ़ा, मतलब सीधा ही आगे चले गए क्योंकि बच्चे को भूख लगी थी तो उन्हें भी कुछ खिलाना वगैरह था। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ डिज़ाइन वगैरह बना हुआ है, उसमें कुछ नाम वगैरह लिखा हुआ है, तो इतना टाइम तो नहीं था हमारे पास में। तो ये है हिरन का, ये कांच में बंद बंद की हुई है, लेकिन ऐसा लग रहा था बिल्कुल ओरिजिनल है। और उसी के साथ में और भी जानवरों की मतलब मूर्ति रखी हुई है, बिल्कुल ओरिजिनल लग रहा था। और ये है भालू, तो भालू भी देखने में ऐसा लग रहा था जैसे कि ओरिजिनल हो। और ये है बाघ, तो देख सकते हैं ना, लग रहा है ना बिल्कुल ओरिजिनल सा। और आगे भी देखते हैं और क्या क्या देखने को मिलता है। इधर सोनू बुला रहे हैं, मम्मी ये देखो चीता आ गया। और फिर से यहाँ पे दूसरा बाघ है, शायद ये बाघ का दूसरा प्रजाति होंगे, अलग अलग जानवर है ना, तो हो सकता है अलग अलग वो हो। और पीछे आपको जो कांच का दिख रहा है ना, उसमें थोड़ा सांप का भी वो है, चीता के ऊपर एक पता नहीं कुछ कौन सा सांप है ये तो नहीं पता, एक सांप था उस डब्बे में और भी कुछ था। तो हम चल गए फिर से और आगे, और और आगे जाने के बाद में यहाँ पे दूसरा चीता, तो हो सकता है ये चीता भी कोई दूसरा प्रजाति के हो। तो यहाँ पे सोनू बोल रहा है कि मम्मा मुझे फ़ोटो खिंचानी है, तो फाइनली यहाँ पे सोनू के फ़ोटो वगैरह खिंचाए। फिर उसके बाद में आगे चल गए। तो देखिए अब आगे जो है ना, आगे बहुत ही अच्छा लग रहा था, आगे तो मुझे भी बहुत ही मज़ा आया, क्योंकि आगे इतना ज़्यादा डरावना लग रहा था, मुझे खुद को ही मतलब डर सा फील हो रहा था। और लगेगा क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे जानवर एक साथ रखी हुई थी। सारे जानवर का तो नाम नहीं पता, लेकिन आप खुद ही देख लीजिए। और यहाँ पे है दो बहुत ही क्यूट सा हिरन, तो किरण हिरन को तो मतलब इसी में अच्छा लग रहा है क्योंकि आसपास में शेरों का भी चित्र है ना। ये है वो जगह जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी कि बहुत ज़्यादा डरावना लग रहा है। यहाँ पे देखिए शेर भी है और चीता भी है, बाघ भी है, और कुछ जानवर का जो है खाल है ना मारकर सॉरी, ये कुछ जानवर का जो है खाल यहाँ पे लटका दी गई है। अब पता नहीं किस वजह से लटकाया है, मुझे ये तो नहीं पता, लेकिन देखिए ये इन चीतों को ऐसा लग रहा है जैसे सच में देख रहे हो। यहाँ पे चीतों के बच्चे भी है और इसके साथ और भी बहुत सारे जानवर है, और लोमड़ी, भेड़िया, गिद्दड़ जो भी है सब कुछ यहाँ पे बहुत सारा था। तो देखने में बहुत ही डर लग रहा था। तो यहाँ से फिर से हम एक बार निकल गए और चल रहे हैं फिर आगे की तरफ। तो दोस्तों जाते जाते हमने यहाँ पे दो बाघ देखा, तो ऐसा लग रहा था जंगल में मतलब बाघ सा हो। डर तो लगता ही है चाहे वो ओरिजिनल हो, क्योंकि खास करके जानवर देखने गए तो उस टाइम तो थोड़ा बहुत डर लग ही जाता है। तो बाघ देखने के बाद में हम यहाँ पे बाहर निकल गए। तो दोस्तों आज की वीडियो को यही एंड करती हूँ, मिलती हूँ तीसरे पार्ट के साथ।